बोजपुरी सुपस्टार पवन सिंग के जीवन में लगता है कि उतार चड़ाव भरा दौर कभी खत्म होने वाला नहीं जी हाँ आज कल हम आपको बता ही रहे थे कि पवन सिंग और जोती सिंग में खटास तो है लेकिन इस खटास का पका प्रूफ इस हिसाब से लग गया कि जोती सिंग ने अभी हाल ही में इंस्टाग्राम एकाउन पर लगातार पोस्ट कर रही है चीजे और उस दीजों में जो जो कैप्शन रख रही है उन्हें देखकर ये लग रहा है कि उनका दिल बहुत बुरी तरह से तूटा है पवन सिंग पे और आप ने अगर गौर किया होगा तो इन दिनों जोती सिंग पवन सिंग के किसी भी ना तो स्टेशो पे जा रही है ना ही किसी फिल्मी सेट पर जा रही है जहां पहले आप जोती सिंग को लगातार कई फिल्मों के सेट पर देखते होंगे आज कल जोती सिंग इन सब चीजों से दूर है कहीं तो रिष्टे बिखर रहे थे जोती और पवन के कभी तो रिष्टे बिखर रहे थे पवन और जोती के कभी वो दौर था जब इन रिष्टों को समेटने में जुटे थे पवन सिंग लेकिन आज एक दौर है कि जोती सिंग ने इस बात को अपने रिस्पेक्ट से लगा लिया है जी हाँ उन्होंने जो कैप्शन में लिखा है उनका कहना है अगर किसी को लगता है कि इस वक्त मेरा बरताव इगो शो कर रहा है इगो ही सही लेकिन ये मेरा सेल्फ रिस्पेक्ट है याने की चोट कहीं न कहीं तो ऐसी गहरी लगी है कि जोती सिंग को ये सब कुछ बोलना पड़ रहा है वैसे पवन और जोती में दूरियों का अंदाजा इस बास से भी लगाया जा सकता है कि जोती ने तो पवन के बद्दे पर उन्हें बद्दे विश्ट भी किया इंस्ट्राग्राम एकाउंट पर शोशल मीडिया एकाउंट पर इसे शो भी किया लेकिन भाई पवन सिंग है कि वो न जाने किस एटिट्यूड में है अपनी पतनी को तो उन्होंने बड़े विश्ट तक नहीं किया खैर यहां भी हो सकता है कि जोती सिंग को ही गलत ठहराया जाए लेकिन भाई जब बात इगो से बढ़कर सेल्फ रिस्पेक्ट पर आ जाती है तो बात बढ़ जाती है क्योंकि इगो वाले मुद्दे को तो आप शांत कर भी सकते हैं लेकिन रिस्पेक्ट वाले मुद्दे को यानि कि सेल्फ रिस्पेक्ट वाले मुद्दे को आप शांत नहीं कर सकती तो खेर ये था जोती और पवन के रिष्टे का हाल ये भी हम बताना चाहा रहे थे कि आज कल जोती सिंग पवन सिंग के हर एक सूट से दूर रहती है नहीं जाती उनके शूटिंग स्पॉट पर जबकि उनकी फिल्म की शूटिंग कैसन हो जाला प्यार की शूटिंग इन दिनों लखनओं में हो रही है अब आप बताएए बलिया से लखनओं कितना दूर अरे भाई अपने प्यार से मिलने तो लोग साथ समंदर पार भी पहुच जाते हैं लेकिन यहाँ है कि जोती सिंग पवन सिंग से मिलने तक नहीं आए यह वही लखनओं है जब पवन पुत्र की शूटिंग हुआ करती थी और जोती सिंग वहां मौजूद रहा करती थी झाल झाल